नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे यूटीब चैनल स्टडी टीप्स पर आसा करता हूँ कि आप अपने और अपने परिवार का खयाल रख रहे होंगे दोस्तों एक बहुत ही अहम जानकारी निकल करा रही है जिसे हम आप लेगों के साथ साजा करने के लिए आपके सामने उ पर दोस्तों तो देखें बुलैक फंगस से हम लोग अभी तक जूजी रहते कि अब बिहार के पटना में वाइट फंगसका मामला सामने आया है दोस्तों, ब्लैक फंगस कोरोना से ठीक हुए लोगों की आखों की रोसनी को कम कर दे रहा है, तो वाइट फंगस सीधे फेपड़ों में असर डाल रहा है दोस्तों, तो हम लोग जानेंगे भी पूरे तरह से ब्लैक फंगस और वाइट फंगस के बारे में, हम लोगों ने ब् वाइट फंगस के मरीज, बिहार में वाइट फंगस के मरीज मिले हैं, वहीं बिहार अवी कोरोना के संकट से जू जी रहा है कि ये नई मुसीबत आप पड़ी है दोस्तों, तो हम लोग जैसा कि जानते थे ब्लैक फंगस कोरोना से ठीक हुए लोगों की आखों की रोशनी को क कर दे रहा है, तो वाइट फंगस सीदे फेपड़ों पर असर डाल रहा है, तो जैसा जानकारी निकल कर आ रही है दोस्तों, कि जो वाइट फंगस से फेपड़ों के साथ साथ ना खून, तवचा, पेट, किड़नी, मस्तिस्क, ये सारे प्राइवेट पार्ट और मुह पर असर डाल सकते हैं, तो जैसा कि ये हमारा यहां पर दीख रहा है PMCH, तो पटना के सबसे बड़े अस्पताल PMCH के जो सब प्रोफेसर है, माइक्रो बाइलोजी के प्रोफेसर है, SN SINNA, उन्होंने इस बात के पुष्टी की है, कि पटना में चार केस वाइट फंगस के हमारे स सामने आया है, तो इस वाइट फंगस के क्या-क्या लच्चन है दोस्तों, तो ये देखते हैं कि ये जो वाइट फंगस है, कोरोना की तरह ही फिपड़ों को नुक्सान पहुचाता है, जो कोरोना है ना, उसी के तरह ये जो वाइट फंगस है, ये फिपड़ों में नुक्स एंटी फंगल दवाओं से किया जा सकता है दोस्तों तो क्या करना है कि आप लोगों को बहुत ही अभी सेफ रहने का जरूरत है हम लोगों को बहुत सेफ रहने का जरूरत है क्योंकि हमारा देश बहुत ही संकट से जूज रहा है दोस्तों तो चलिया आगे बात करते हैं कि कौ पूर्ण कॉन लोग ऐसे हैं जो इस वाइट फंगस से ज्यादा अफेक्टेड हो सकते हैं तो डॉक्टरों के अनुसार बिसे सग्यों के अनुसार ऐसा है कि कमजोर इम्मेनिटी वाले लोग इस white fungus के सिकार हो रहे हैं यह डायबिटीक मरीज जो बहुत दिनों से सुगर के पेसेंट हैं सुगर के मतलब diabetes से प्रिडीद चले आ रहे हैं या फिर जो लंबे समय से एस्टरोइड ले रहे हैं या फिर कोरोना के स्टाइम पर जिनें ट्रिट्मेंट के धर्म्यान में एस्ट्रोइड दिया जा रहा है दोस्तों, उन्हे भी ये इस वाईड फंगस को होने का खत्रा है, तो क्या करना है कि अभी बहुत भी भ्यान देने का जुर्रत है तो इसका जो बचाओ है इसका बचाओ जो है प्रोफेसर एसेंस सिन्ना ने बताया है और विशेश सग्यों ने बताया है कि ऑक्सीजन या भेंटीलेटर पर रहने वाले जो रोग हैं रोगी हैं उनके लिए उच्च सपाई था मतलब बहुत ही जादा साप सपाई रखकर उसके चारों बहुत जादा साप सपाई उसको बहुत अच्छे से मतलब जो उसका पानी दिया जाए वो उसको साप पानी पिलाया जाए ठीक है साप सपाई का ध्यान रखकर हम लोग क्या कर सकते हैं इस वाइट फंगस से बचा जा सकता है दोस्तों तो जैसा कि भारत में अभी तक जो व वाइट फंगस के आये हैं और इस वाइट फंगस के हम लोगों ने लक्षन को देखा और इससे क्या क्या बचाओ किया जा सकते किस तरह से बिसेसग्यों के अनुसार हम लोगों ने देखा तो जो है डॉक्टरों के अनुसार वो हम लोगों ने बात किया बिसेसग्यों के अ और पटना में ये वाइट फंगस देखा गिया है दोस्तों तो इसी जानकारी को आप लोगों के सामने साजा करने आये थे अगर ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी है और ये जानकारी से आप कुछ जानकारी हासिल किये हैं तो दोस्तों हमारे वीडियो पर कमेंट क लाइक करे और शेयर करे और आप लोगों के लिए हम ऐसे ही नई नई जानकारी निकाल कर लेकर आएंगे दोस्तों तो तब तक के लिए अलबीदा और सेफ रहें अपने परिवार के साथ